भारत सरकार द्वारा संचालित टेलीकॉम कंपनी BSNL का एक समय भारत के ग्रामीण इलाकों में दबदबा था, लेकिन अब Jio और Airtel का दबदबा शहरों के साथ साथ ग्रामीण इलाकों में भी बढ़ रहा है और मोबाइल यूजर्स BSNL नेटवर्क को छोड़ रहे हैं। हाल ही के वर्षों में BSNL उपभोक्ताओं की संख्या में काफी गिरावट आई है। ऐसे में BSNL ने अपने ग्राहकों को बनाए रखने और पुराने ग्राहकों को वापस पाने के लिए नया मास्टर प्लान तैयार किया है और इसके लिए सरकार को पत्र भी लिखा है। BSNL ने सरकार को बताया है कि वह पूरे देश में अपनी 4G सेवा का विस्तार करने के लिए वोडाफोन आइडिया के 4G network का उपयोग करना चाहता है। BSNL ने इसके लिए सरकार से अनुमति मांगी है। बता दें कि वोडाफोन आइडिया कंपनी की सरकार में सबसे बड़ी हिस्सेदारी है, जो करीब तैंतीस दशमलव एक फीसदी है। इसका मतलब है कि अगर सरकार चाहे तो BSNL के लिए वोडाफोन आइडिया के 4G network का इस्तेमाल कर सकती है। दरअसल BSNL की चिंता व्यक्त करते हुए BSNL कर्मचारी संघ ने IT मंत्री अश्विनी वैष्णव को एक पत्र लिखा था, जिसमें एक कंपनी ने कहा कि BSNL टेलीकॉम कंपनी का नेटवर्क देश के सभी हिस्सों में उपलब्ध नहीं है। इस कारण से देश के जिन इलाकों में BSNL नेटवर्क मौजूद नहीं है, वहां वोडाफोन आइडिया के 4G network का इस्तेमाल करने की अनुमति दी जानी चाहिए, क्योंकि इन दोनों टेलीकॉम कंपनियों में सरकार की सबसे बड़ी हिस्सेदारी है। BSNL ने सरकार को बताया कि देश के सभी हिस्सों में 4G सेवा की अनुपलब्धता और Jio और Airtel द्वारा प्रदान की जाने वाली 5G सेवा के कारण BSNL उपभोक्ता Jio और Airtel पर स्विच कर रहे हैं। इसी वजह से BSNL वोडाफोन आइडिया के 4G network का इस्तेमाल करने की इजाजत मांग रहे हैं, ताकि वह अपनी 4G service को देश भर में फैला सके। अगर BSNL को सरकार से ये अनुमति मिल जाती है तो आने वाले दिनों में वह अपनी 4G service को देश भर में फैला देगा, जिससे Airtel और Jio के लिए परेशानी खड़ी हो सकती है। तो कैसे लगी आपको हमारी जानकारी, कमेंट करके जरूर बताएं। और अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।